अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी की लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट अपडेट। और ये वीडियो उनके लिए है जो लोग सऊदी अरब के अंदर रहते हैं और किसी भी जगह घूमने जाते हैं, क्योंकि अभी तवक्कलना एप्लीकेशन की तरफ से एक नई अपडेट दी गई है जहां पर आप सभी लोगों को सावधान रहना है। इसके साथ अगली अपडेट visit वीसा और exit reentry visa को लेकर है। अगर आप सफ़र कर चुके हो तो अभी एक नई अपडेट दी गई है गवर्नमेंट की तरफ से। तो ये दोनों अपडेट इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, पहली अपडेट तवक्कलना एप्लीकेशन की तरफ से है, जहां पर कहा गया है कि स्टैटिक इमेज के बजाय बारकोड के चारों ओर मूविंग फ्रेम की सुविधा को अभी जोड़ दिया गया है। मतलब सऊदी अरब के अंदर काफ़ी लोग जो है मिष्ठान या कहीं भी दुकान में जाते हैं तो वहां पर पुराना एक तरह से स्क्रीनशॉट दिखाते हैं और उसके तहत वो लोग प्रवेश कर रहे हैं। तो ऐसे में तवक्कलना एप्लीकेशन में ये किया गया है कि आप जो है बिना ओपन किए आप जो है बार कोड के तहत अब अपनी जो सुविधा है वो ले सकते हो और बिना एप्लीकेशन को कुछ किए ही वहां पर बारकोड की सुविधा दी गई है। तो यह एक अच्छी अपडेट है, लेकिन जो लोग स्क्रीनशॉट दिखाकर एंट्री कर रहे हैं उनके लिए बुरी अपडेट है। अब आपको जो है लाइव बारकोड के तहत ही एंट्री करना होगा। दोस्तों, अगली अपडेट सऊदी के पवित्र मस्जिद के कस्टोडियन किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज की तरफ से कहा गया है कि जितने भी लोग विदेश में रहने वाले हैं जिनका residence visit visa, exit reentry visa समाप्त हो चुका है, उनका यहाँ पर विस्तार किया जा रहा है। हम आपको बता दें काफ़ी लोग जो है महामारी के बीच में फंस चुके थे और वो सऊदी अरब के अंदर एंट्री नहीं कर पा रहे थे, तो उनके लिए आदेश जारी कर दिया गया है और कहा गया है कि प्रणाली के तहत अब इन सभी लोगों का जो वीज़ा है वो यहाँ पर अब एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो अगर आप भी आपका वीज़ा visit वीसा या exit reentry visa या आपका रेजिडेंसी मतलब निवास वीज़ा है तो यहाँ पर अभी आदेश जारी किया गया। इसके साथ वित्त मंत्री की तरफ से कहा गया है कि जो स्थानीय लोग हैं उनकी सुरक्षा के लिए और नीति के लिए वीज़ा बढ़ाने का आदेश जारी किया गया है। हम आपको बता दें कि यह कार्य इसलिए किया गया है ताकि जितने भी लोग फंसे हुए हैं वो सऊदी अरब के अंदर एंट्री कर सकें, क्योंकि आर्थिक समस्या काफ़ी ज़्यादा जो है वो देखने को मिल रही थी। इसके साथ जैसे ही बाकी नई अपडेट आती है हम आपको जल्द अपडेट करेंगे।